हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज बात करने वाले हैं नेक्स्ट जनरेशन MT-15 के बारे में। उससे पहले दोस्तों आप लोगों को एक अच्छी न्यूज़ देने वाला हूं। दोस्तों आप लोगों के लिए मैंने रखा है गिव अवे। जी हाँ दोस्तों, मैंने आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा जो है गिव अवे रखा हुआ है। और दोस्तों मैंने जो रखा है वो किसी मतलब आप प्रोडक्ट को लेकर नहीं रखा है कि मैं आपको ये सामान दूंगा वो सामान दूंगा। मैंने दोस्तों आपके लिए पैसे वाले गिव अवे रखे ताकि दोस्तों वो पैसे आप तक पहुंच सके और आप जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसे सॉल्व कर सके। अब गिव अवे का टर्म्स एंड कंडीशन में आपको मैं बता देता हूँ क्या है। दोस्तों आपको बता दूँ, हमने जो गिव अवे रखा है वो रखा है दोस्तों मेरा जो नया चैनल है Sameer Yt Tips, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप जाकर सर्च कर सकते हैं या फिर अगर आप चाहें तो आप यूट्यूब में सर्च भी कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन यूट्यूब में सर्च भी कर सकते हैं Sameer Yt Tips. देखिए मैंने गिव अवे में क्या रखा है दोस्तों, आपको बता दूं, अगर आप फर्स्ट, आपका नाम फर्स्ट पे आता है तो आप फाइव थाउजेंड रुपीज़ प्राइस जीतेंगे। अगर आपका नाम सेकंड में आता है तो आप टू थाउजेंड रुपीज़ प्राइस जीतेंगे। और अगर आप फर्स्ट में आते हैं तो दोस्तों सॉरी थर्ड में आते हैं तो आपको वन थाउजेंड रुपीज़ जो है आपको मैं प्राइस देने वाला हूँ। आपको करना कुछ नहीं है, Sameer Yt Tips channel खोलना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि मेरे पास नोटिफिकेशन आए आपके सब्सक्राइब का, और आपको एक मेरी किसी भी वीडियो में जाना है और आपको वहाँ पे एक अच्छा सा कमेंट करना है ताकि मैं जो गिव अवे के लिए सर्च करूँ तो वो कमेंट आपका पहले नाम पर आ जाए। जो भी आपका फिर फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड रहेगा उस हिसाब से आपको प्राइस दे दिया जाएगा। तो जल्दी से दोस्तों गिव अवे में पार्टिसिपेट करिए। टर्म्स एंड कंडीशन में ये है कि दोस्तों ये जो गिव अवे है वो टेन दस फरवरी तक अप्लाई है। ये दोस्तों दस फरवरी तक आप इसमें कमेंट कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपकमिंग MT-03 के बारे में, मैं सॉरी MT-15 के बारे में कि वर्जन थ्री MT-15 में आपको क्या-क्या नए अपडेट जो आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों वैसे तो आपको इस बाइक में बहुत सारे अपडेट देखने को मिलने वाले हैं, बट दोस्तों इस बाइक में आपको जो सबसे पहला अपडेट मिलने वाला है वो मिलने वाला है दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर में। आपको पता है दोस्तों अभी भी आपको बाइक में जो स्पीडोमीटर मिलता है वो आपको नॉर्मल स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है। जी दोस्तों नॉर्मल स्पीडोमीटर आपको इसमें मिलेगा। और फिलहाल अभी आप लोगों को इस बाइक में TFT display नहीं आता, बट जब वर्जन थ्री MT-15 आएगी तो आपको बता दूं फाइनली इस बाइक में आपको जो TFT display है वो आपको देखने को मिलेगा। जी दोस्तों कंपनी इसमें जो TFT display है वो बाइक में देने वाली, जो कि इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। तो फाइनली दोस्तों अब आपको बाइक में TFT display देखने को मिलेगा अपनी MT-15 में। ये पहला अपडेट आपको बाइक में मिलने वाला है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो मिलेगा दोस्तों इस बाइक के इंजन में। देखिए आपको पता है MT-15 में अभी तक हमें जो किक शिफ्टर है वो आपको देखने को नहीं मिलता। जब दोस्तों किक शिफ्टर कंपनी ने जो है इसमें नहीं दिया है। और दोस्तों आपको बता दूं आर वन फाइव में किक शिफ्टर आता है, तो ये चीज़ मुझे थोड़ा सा भाई मतलब माइनस पॉइंट लगती है कि सेम इंजन है बट कंपनी ने इसमें किक शिफ्टर नहीं दिया और उसमें किक शिफ्टर दिया है। तो मुझे ऐसा लगता है दोस्तों इस बाइक में जो किक शिफ्टर है वो होना चाहिए। तो ये भी जो नया अपडेट है आपको बाइक में मिलेगा, इसमें आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट जो किक शिफ्टर है वो आपको कंपनी इस पर देने वाली है। बात कर ली दोस्तों इस बाइक, बात कर लेते हैं दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक की टेल लाइट में। आपको पता है वर्जन वन एंड वर्जन टू में कंपनी ने टेल लाइट को लेकर थोड़ा भी काम नहीं किया है। जी हाँ दोस्तों, कंपनी ने थोड़ा भी काम नहीं किया है, बट अब मुझे दोस्तों पूरी उम्मीद है कि कंपनी यहाँ पे थोड़ा सा काम करेगी और इस बाइक में जो है नई वाली जो है टेल लाइट देने वाली है। I hope tail light का जो डिज़ाइन होने वाला है वो काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी अच्छा होने वाला है और मुझे उम्मीद है कि कंपनी जो भी टेल लाइट का डिज़ाइन दे वो थोड़ा बेहतर दे ताकि भाई लोगों को पसंद आए। तो वो भी एक नया अपडेट आपको MT-15 version three में मिलेगा। दोस्तों इसका जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के सस्पेंशन में। आपको पता है फ्रंट में आपको बाइक में 37 mm की यूएसडी यानी कि अप से डाउन सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। बट दोस्तों आपको बता दूं अब आपको जो सस्पेंशन मिलेंगे वो आपको एडजस्टेबल सस्पेंशन मिलेंगे। जी हाँ, अब आपको कंपनी एडजस्टेबल सस्पेंशन प्रोवाइड करने वाली है। तो ये भी एक जो नया अपडेट है दोस्तों आपको बाइक पे मिलेगा, जो कि इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के ग्राफिक्स में। जैसी कंपनी में नया कलर एंड जैसी मतलब नया अपडेट आएगा तो नया कलर एंड नया ग्राफिक्स जो हमें देखने को मिलेगा। जी हाँ, वैसे तो यामाहा एक ऐसी बाइक है जो कि टाइम टू टाइम ग्राफिक में अपडेट लाती रहती है, बट दोस्तों इसमें आपको अभी जो ग्राफिक मिलने वाला है आपको और भी नया ग्राफिक है, नया नया बेहतरीन ग्राफिक आपको बाइक में मिलेगा। एंड I hope company जो भी ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन दे इस बाइक में काफ़ी अच्छे ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन जो है कंपनी इस बाइक में बाइक में दे सकती है। देखते हैं दोस्तों कैसा ग्राफिक एंड कैसा कलर ऑप्शन आ रहा है, बाकी अपडेट होने के बाद पता चलेगा। नेक्स्ट अपडेट होने वाला है दोस्तों इस बाइक में, वो होने वाला है इस बाइक की ब्रेकिंग में। आपको बता दूं इस बाइक में आपको dual channel antilock braking system मिलता है। नो डाउट बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी है, बट दोस्तों आपको मैं बता दूं अब इस बाइक में और भी नया अपडेट आ सकता है। नए अपडेट में ऐसा है कि आपको बाइक में नया ग्राफिक है, नया जो कलर ऑप्शन है वो आपको देखने को मिले। आ, सॉरी यार, आपको नए ब्रेकिंग में नया जो फोर पिस्टन कैलिपर वाला ब्रेकिंग है वो भी आपको मिल सकता है। जी हाँ, फोर पिस्टन कैलिपर के साथ में कंपनी इसमें ब्रेकिंग दे सकती है। तो ये भी जो नया अपडेट है दोस्तों आपको बाइक में मिलने वाला है। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है वर्जन थ्री में और क्या क्या अपडेट होने चाहिए, आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।